अब फिर देखेलो बिटा तो लास्ट वीडियो के अंदर लास्ट एक्वेशन हमने यही ड्राइव की हुई थी खिक है तो अब हमने कहा कि इस इस दा स्टेंडर्ड एक्वेशन ओफ इसका मतलब यह हुआ कि LC सर्किट में जो चार्ज है इट विल अंडरगो इग्नेटम यूज करी मैंने अंडम्ड ओसिलेशन्स ओके सिंपल हर्मोनिक मोशिन में होगा वो जबकि RL सर्किट और RC सर्किट के अंदर एक्स्पोनेंशल ग्रोथ थी एक्स्पोनेंशल ग्रोथ थी ठीक है विटा तो मैंने खांगे अंडम्ड का मतलग ऐसा होता है जिसकी पीक वेल्ली चेंज नाओ तो इसले अंडम्ड ओसिलेशन होंगे फिक्स्ट एनर्जी वाले होंगे विटा इस यहां से लेकर यहां तक का टाइम ठीक है आम आले जे हमारा कुछ टाइम बाद माले जे उस टाइम पर जब जब इस Pre-charge मैकसिमम था मैं की को क्या करता हूँ close कर देता हूँ open और के टू को close मैं यह करणा हूं अब देखेगा क्या अगला ए इसको देखो ठीक है ओपन कर दिया अपनी स्टोप वाज जो चल रही थी रोक दी मैंने बताया था टाइम हम कहां से लेते हैं स्टोप वाज आपके सिंपल जो गड़ी होती है उससे टाइम आपते ना फिस लैब में स्टोप वाज से टाइम आपते हैं ठीक है तो मने क्या क्या इसको ओपन कर दिया और इसको क्या कर दिया पिटा क्लोज कर दिया कि कब जब कैपेस्टर पर चार्ज मैक्सिमम था ठीक है वेंदर चार्ज होंता कैपेस्टर वाज मैक्सिमम मिन्स अब क्या हुआ दुबारा मैं स्टोप पास स्टार्ट कर रहा हूं तो जीरो हो जाएगी लें कब किया है मैंने जब मैंने के वन को ओपन बना दिया के टू को क्लोज कर दिया और उस टाइम पर क्या जब कैपेसिटर के ऊपर चार्ज की वेल्यू क्या थी विटा है मैक्सिमम थी फिर देख सकते हो आप यह वली चीजी के के वन को ओपन के टू क्लोज यहां पर टी जीरो पर यहां पर चार्ज मैक्सिमम था अब क्या होगा देख रूटा इस पर माल जी चार्ज अब यह तो अब यहां पर चार्ज अब इस चार्ज को क्या करेगा रास्ता मिल जाएगा ना करने के लिए तो क्या आपने सर्कीट तो कंप्लीट कर दिये ओके अब यह वहां से जो चार्ज होगा इसको डिस्चार्ज होने के लिए रास्ता मिल गए यह बला complete circuit मिली हो यह इसको तो लेकिन यहाँ पर कौन बैठा हुआ है inductor और मैं हमेशा कहता हूँ inductor की ताज़त खराब है जो process हो रहा है उसका क्या करना होता है उसने अपोज करना होता है अमेशा जो हो रहा है उसका अपोज करना होता है ठीक है तब क्या होगा यह जैसे यह discharging शुरू होगी यह discharging का भी अपोज करेगा और इसलिए discharging immediately नहीं होगी discharging भी क्या होगी बिटा slow slow discharging होगी इसकी ठीक है और इसलिए अब हमारे पास क्या होगया EMF खतम देखो उस दिन जो article शुरूआ था total applied E था induced EMF होगया था LDI by DT बिटा और यह जो net EMF था यह capacitor के across drop हो जाएगा capacitor के across potential का formula Q by C होता है आज अब हमने क्या क्या है बैट्री एटा दी ठीक है बैट्री एट गए है ना बिटा तो अब हमने पास क्या वाचा माइनस L D I by DT plus Q by C that is equal to 0 और प्लेस अब बिटा क्या होगया यह गलरबल होगी ने आपे एकोल आएगा और यह कुछ आई नहीं ठीक है थेंक्यू यह पिटा बास मैंने क्या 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 के वन को अटा दिया इस मेंस बैट्री एट गई तो minus L D I by DT is equal to Q by C और I को मैं लिख सकता हूँ D Q by DT यह आगे पिटा हमारे पास मैं एक ही तरफ कर लेता हूँ प्लस क्यों जहेंगी तोनों ट्रम्स L D DT I की जहेंगे D Q by DT plus Q by C इसको भी जहेंगे माइनस माइनस कट गया और इस में भी रिटन आई देखो भी टाना इसका मज़र क्या हुआ कि यहां पे जब डिस्चारजीन होगी वो भी उसिलेटरी नेचर होगी उसिलेशन की फॉम में होगी ठीके जैसे चार्जिंग भी उसिलेटरी थी डिस्चार्जिंग भी उसिलेटरी होगी तो दस डिस्चार्जिंग इस आल्सो यह कुंचा आर्टिकल चुरू कर दिया अब हमने यहां से इस टिस्चार्जिंग का आर्टिकल स्रूख दिया है this is discharging of capacitor through inductor यह एदिग से चुन्टिन्यो क्या था ना इसके बाद से ही श्रूई आज़ा इसके बात से श्रूब्या दो और oscillatory in nature तो दोनों compare करेंगे with angular frequency देखो बिटा omega square 1 by LC देखो बिटा यहाँ पर 1 by LC नहीं जाएगा देख लो तो omega वही आगे बिटा 1 by under root of LC या बाकी आगे का काम तो वैसे ही आजेगा हमारे पास इसका चार्जिंग और डिस्चार्जिंग की frequency एक तो सेम होगी LC circuit के अंदर पहली बात तो यह आगे दोनों में सेम आ रही है पिटा ओके और दोनों ही charging और discharging कैसे नेचर के होंगे पिटा अच्छा जी आप देखो पिटा इस equation का solution की बात करते हैं जैसी यह equation सिंपल equation ठीक है equation का अगर मैं general solution की बात करो तो यह आजेगा x is equal to a sin omega t plus 5 आप करके देखे लोगे इसका double differentiation यह इसको satisfy कर रहा है second order differential equation चाहिए ऐसी होती ना उसका solution यह बन जाएगा पिटा करके देखे लो एक बार differentiation करेंगे दो बार इस satisfy करेगा यहाँ पर क्या हो जेगा मैं गर लिखूँ कि जर्नल solution जर्नल solution ओफ equation 1 तो x की जेगे मेरे पास 4 से बीटा क्या हो यह होता था हमारे पास हमें नहीं पता अभी क्या है देख लेते हैं एंड इस साइन ओमेगा टी प्लस फाइब बताओ ठीक है यहां देखिवाद अब आपको पता है एट पी इस इकल टो जीरो आपने जब की ओन की थी देखो टी जीरो के ऊपर विटा क्या हो कितना है क्या हो नोट क्या हो नोट क्या हो नोट क्या हो इस सार्जिंग तो मैक्सिमा से ाइब अनियृ प्लस क्यों फीक विट्याख और तो मैक्सिम्हेस्ट लेहें क्यों क्यूस साइब करें तो मैक्सिमोगई अजीड धिजिरों स्वान पाहिए और इफ 5 को बिटा 90 पुट कर दें 5 बाइट तो एक वैल्यू आगे मेरे पास क्यों नॉट साइन 90 कितना होता है बिटा 1 होता है कि नहीं होता है तो पुटिंग इन किसी कर दें कि पुटिंग इन 3 क्या हूँ ये बन गया विजलना से उसे एक ही जिंग है क्या हूँ नॉट साइन ओमेगा टी लेकिन एक के जिंगे क्यों नॉट तभी लिख सकते थे जब 5 की जिंगे क्या लिख होगे फाइब भाइब लुट इज जर्नल सॉलिशन और एक बार प्रोस चेक करना चाहते हो आप क्रोस चेक कर सकते हैं जब T0 था तो क्या हूँ नॉट होना चाहिए अगर यह आ रहा है तो इसका हमने ठीक सोल किया है अदर्वाइस हमारे एक्वेशन के है गलत है अगर T0 पूट करें इसमें T0 क्या तो Q is equal to बन गया Q note sin T0 pi by 2 sin pi by 2 बन बटा तो Q is equal to क्या आजेगा आपका Q note आजेगा खीक है तो इस इस दा जर्नल सॉलिशन तो आपका जो चार्ज है बटा इस तरीके से चार्ज जोग बटा वह वैरी करेगा के लिए देखो आरल सर्किट आर्सी सर्किट में अमने का एक्सपोनेंशली ग्रॉथ करता है और एलसी सर्किट में उसीलेटरी गुदाता है तब मैं काम क्या कर रहा हूं बटा सबसे मुश्किल काम शुरू कर रहा हूं अब मैं जो एक बड़ा आर्टिकल है आज की वीडियो में भी चलेगा कल की वीडियो में भी वही कॉंटिन्य होगा मैं तीनों एक साथ जोड रहा हूं हो lb, rb और cb तीनों को खट्टे जोड़ करेंगे तो देखते हैं exponential होगा, oscillatory होगा या क्या होगा देखे उड़ा that is हम सुरू कर रहे हैं अब charging of capacitor through दोनों एक साथ through inductor and capacitor charging of capacitor through inductor and capacitor that is, इसको का बोलेंगे विटा तीनों जोड़ेंगे ना, इसको बोलेंगे LCR circuit पर मैं फिर एक बार याद दिला रहा हूँ बिटा, बी केरफुल इस, मैं बैटरी जोड रहा हूँ यानि बैटरी जोड रहा हूँ तो इस यादा DC circuits यही तीन चीजें LCR circuit में थोड़े दिन बाद आपको AC के साथ भी पढ़ाऊँगा तो एक्जाम में गलती क्या होती है जब DC वाली कुछते है तो बच्चे AC वाली लिखाते है AC और DC का फ़रक बढ़ा हूँ LCR तो, sorry अच्छा ये ठीक है है भई Resistance आपके तो क्या आएगा ये Registance आएगा मैंने बोल तो सही रहा था और लिख गलत दिया यहापे थू इंडेक्टर एंड Registance तभी तो LCR बनेगा तीनों जुदेंगे पर मैं ये जो पता रहा था ये लिख दिया ना विटा चार्जिंग ऑफ कैपेसिटर तो C एरा इंडेक्टर एरा विटा Registance एरा विटा ठीक है तो यह हो गया तीनों और आपने जो ध्यान देना है DC circuits के लिए पढ़ा रहा हूं अभी में तो ये देखो विटा माल लीजिए सीरीज में कोई फ्रक नी पड़ता किसको पहले जोड़ा आपने किसको बाद में जोड़ा है ठीक है सीरीज में It hardly matters ये वही usual बिटा डाइग्राम तो वैसे ही बन रहा है आपका K1 है यहाँ पर मैं K2 है वही एट T0 हम क्या करेंगे G1 को continuity K1 चूज लोगर K2 अपन होगा वही बिटा एगदम से जैसे ही इसको क्लोज करुआ करंट इंक्रीज होना चाहेगा और करंट इंक्रीज होना चाहेगा तो इंडेक्टर बोलेगा भाई ऐसे कैसे increase हो जाओगे मैं बैठा हूँ आओं और मैं बैठा हूँ तो क्या करूँगा एक induced EMF पैदा करेगा ठीक है तो यानिकि net EMF कितना हो जाएगा मेरे पास ए मैंने apply किया था और यह इसके position में आके खड़ा हो गया तो net effective यह बचा की नहीं बचा हो पिट था E minus L di by dt और यह जो बच गया EMF यह कुछ हिस्सा इसका capacitor खा जाएगा और कुछ हिस्सा resistance खा जाएगी खा जाने का अगा समझते हो कि भई कुछ capacitor के across drop हो जाएगा पिटा और कुछ किसके across drop हो जाएगा resistance के across drop हो जाएगा ओके और this is E minus L di by dt C equal to capacitor के across क्या होता है Q by C resistance के across तो IR होता है और I की जिन्हें में लिख सकता हूं D cube by dt लिक लेएगा तो यह देखो क्या बनता है वह हमारे पास मैं यह पूट कर रहा हूं this is E minus L L तो रहने दो यह बंजेगा d square q by dt square ठीक है equal to q by c actually मैं क्या कर रहा हूं एक i variable एक q variable है तो मैं सबको ना ठाके एक variable ने क्या आना चाहरा हूं इसलिए बस मैंने सबको डा दिया Q में लिया है और i क्या हो गया फिर से d q by dt into r r इसको इदर लिया हो plus का this is d square q by dt square विटा मैं L से डिवाइड कर दा हूं साथ साथ plus r by L d q by dt is power वाली फिर उससे कम पावर की ऐसे करता दा रहा हूं ठीक है plus q by lc और क्या बच गया माइनस e देखना भई plus minus से बार चेक कर लें मैंने बताया आपको एक बड़ा अर्टीकल एविटा एक भी गलती हमें डोने में बड़ी मुसीबत कर देगी तो इसलिए plus minus हम थोड़ा केरिफली चैक करते नहीं तो ज्यादा बैटर है इसको अपनी तरफ से कुट कर रहा हूं कल इसको रिमूव करेंगे आर भाई यल को आर भी कॉंस्टेंट रहा है इसको हम अपनी तरफ से कुट कर रहें एक टू भी इस सम कॉंस्टेंट इसको इलिमिनेट कर दें इंकल वापिस बार बार आर भाई यल नहींगा और वन बाई यलसी तो अभी प्रूव किया था आप में कितना होता है यहां सी से मल्टिपलाई कर रहा हूं और सी से डिवाइड क्यों टाकि वन बाई लसी बन जाए तो देखो क्या बन गया दी स्क्वेर क्यू बाई डी टी स्क्वेर प्लस टू बी दी क्यू बाई डी टी प्लस वन बाई लसी बिटें नुमेका स्क्वेर बार अंदर बज़ गया क्यू माइनस सी ए अगर कैपेस्टर के अक्रोस इस टोटल पोटेंचल और सारा के सारा माल लो इसी के अक्रोस ड्रोप हो जाए मिला उस टाइम ना रिजिस्टन्स कुछ खाए ना यह कुछ खाए तो उस वक मैक्सिमम चार्ज आजाएगा नियाएगा चार्ज तो आए नहीं सकता अदरवाइस तो क्या होगा कुछ इसके क्रोस ड्रोप कुछ इसके क्रोस पर माल पोटेंचल के क्रोस ड्रोप होगा ज्यब फुलई चार्ज हो जाएगा उस तो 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 C e q-node हो जाएगा और q-node क्या ची से विटाना है maximum value of a charge. तो यह equation बन जाएगी हमारे पास d square q by dt square plus 2b dq by dt plus omega square q minus q-node that is equal to g. जैसे उस दिन हमने क्या था विटा हम अपनी दरफ से put कर रहे है q-q-node को x, q-q-node को x put कर रहा हूँ, differentiate करो with respect to time dq by dt minus 0, विटा q-node तो maximum charger यह all हो, चाहिए maximum हो, चाहिए minimum हो, first differentiation तो 0 होना होता है, तो dq-node by dt 0 और यह मच गया बिटा, dx by dt, similarly double differentiate कर दू, यह double differentiate आजेगा, x का मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पर d square इसकी जंगे तो क्या आजेगा, dx square by dt square, 2b, u, q, dq by dt की जंगे क्या आजेगा, dx by dt, और इसकी जंगे x आजेगा, देखो पिटा क्या बनगे equation मेरे बास, अच्छा जी, क्या बन जाएगे, बढ़ लिखें बिटा, यह बन जाएगी equation, पहली equation, d square x by dt square, फिर था पिटा 2b, r by l को माना था हमने, बी केरफूल, फिर यहां था dq by dt, वो आगया, dx by dt, फिर था omega square, और फिर था q minus q note, और उसको मने क्या बना था बिटा, x that is equal to 0, और यह equation number होगी मेरे पास, कितनी आगे थी equation, 5 तक आगी थी ना, फिर equation number के आगी, 6 आगी, आगे बई, यहां तक की बाते हैं, तो यह कौन से order की थी, सेकंड डॉर्टर की, सेकंड डॉर्टर, इसे सेकंड डॉर्टर डिफिरेंशियल एक्वेशन, तो भीटा आप अमने ना, इसका x की वेल्यू फाइंड आउट करने हैं, तो मैं एक बार क्या कर रहा हूं, इसका एक ट्राइल सोलुशन ट्राई कर रहा हूं, ठीक है, लेक्ट, मैं एक माहल लेता हूं, x जो हो गया, ठीक है, it is a e raised to power alpha d, मैंने बिटा, a and alpha, कोई भी दो, arbitrary constants मान लिए है, ठीक है, arbitrary होता है कि मुझे जिनकी value नहीं पता है, अभी भी, कि नहीं है, बाद में में देखोंगा क्या आएगा, अबर में जनर्मल, वो कहते हैं नहीं, it and trial, it is a trial solution, मुझे नहीं पता क्या बनेगा, कि के, the second order differential equation को सोल करें एक तरीका देख रहा हूं है, मेरे पास आया है यहां से, dx by dt, it is a e raised to power alpha t into alpha, अधा सभी को differentiation की बिटा, d square x by dt square, ए परफिर differentiation तो होजेगा, alpha cos square a e की पावर alpha t, प्लीज सी ठीक है कि नहीं है यह अली बात, भई मेरी आवाज नहीं आ रही क्या, message डाला किसी बच्चे ने, am I audio bell? आ रही है, आ रही है sir, बिटा, जिसने message डाला हो अपना net check करें फिर, अपना audio connect करो, ठीक बात है, and, मैं क्या लिखो इसको इनको भई, यह मैं जर्ण reply to all कर देता हूं, everyone, connect your audio, ऐसे लिखो इसको है, connect to audio, आगे कर रहा हूं, अपना आटिकल को, and, तुमारों आगे ट्राई की, गूगल पर start हो, गूगल मीट पर ट्राई करो, मामे कल ग्लास भई, तो और न तुम्हें लंबी हो सकते है, ग्लास, ठीक है पिटा, यह values तो simple differentiation किया है, मैंने, number 6 में put करो, तो यह value हो गई, alpha square, a e raise to power alpha t, plus 2b dx by dt हो गया पिटा, a alpha e raise to power alpha t, plus omega square, और x की जिए अगे, a e raise to power alpha t, that is equal to 0, a e raise to power alpha t तो पहर हो गया, और यह आगे पिटा, alpha square, plus 2b alpha, plus omega square, that is equal to 0, यह term तो 0 हो नहीं सकती, यह वली दो, क्यों नहीं हो सकती, अगर यह 0 होगी, तो पहरी, x ही 0 होगी, x 0 होगी, solution 0 होगी, कुछ भी मेरे पास, solve करने के लिए बचा ही नहीं, समय से मिटा, तिट मेंस, यह satisfy तभी होगी, जब यह bracket 0 होगी, that is, alpha square, plus 2b alpha, plus omega square, is equal to 0 होगी, तो यह तो, यह तो, यह तो, it is quadratic in alpha होगी, तो इसका solution जाओ, minus b, plus minus, b square, minus, a square, b square minus, 4 भी होता है ना, 4 a, 4 a, 4 a, 4 a, 4 हो रहाएगा, ठीक है, अपों, 4 a, upon 2 a, 2 a, ठीक है बटा, टू कट जाएगा न, थूरा उट देखो, टू कट जाएगा कि नहीं, जासर, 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 माइनस बी, प्लस माइनस, बी स्केर माइनस, ओमेगा स्केर, इट मीन्स हमारे पास, अल्फा की, क्या आगी पिटा, दो वैल्यू जागे की नहीं, जामने आज जर्नल सोलुशन, पुट क्या था, एग या प्लस वाली आएगी, और एग माइनस वाली वैल्यू आएगी, तो जो, यानि की, क्या लिखेंगे, तो इसमें चन्द टाइप का जो सोलुशन बनेगा, वो ये बनेगा, फिर एक्स इस इकल टू पिटा, ए, ए रेस टो पार पहली अल्फा की वैल्यू, माइनस बी, प्लस बी स्क्वेर माइनस ओमेगा स्क्वेर इंटू टी, और एक और कॉंस्टेंट इंट्रिद्यूस कर रहा हूँ, नो नीड टू वरी, जो मैं इंट्रिद्यूस करूंगा, वो मुझे रिमूव करने पड़ेंगे, मैंने अभी तक है एक इंट्रिद्यूस क्या इस से पहले बी, वागी वो भी उसके दिवैल्यू पता ही हैं, मुझे आर भाई अल्ल है, ठीक है, तो अभी तो अमरे पास क्या था अल्फा, तो अल्फा तो एल्लिमिनेट हो गया, लेकिन आप यहाँ पर दो आगे और भी, कोई बाद नहीं, इस ए रेस टू पावर माइनस भी प्लस नहीं काहेगा हूँ, माइनस, माइनस, तो बी स्केर, माइनस, ओमेगा स्केर, ती, बताओ, ठीक है कि नहीं, बताओ, हाँ, नो डाउट, ए और बी कहा है हमारे, आर्बिट्रेरी कॉंस्टेंट्स हैं, जो हमें क्या करने पड़ेंगे, बिटा, सोल करने पड़ेंगे, ठीक है, और एक्स की वेल्यू, यूजिंग, फोर, तो बिटा, क्यू के लिए, एक्वेशन आगई मेरे पास, इस क्यू नोट को उधर ले जाएंगे, हम तो हमरे पास एक्वेशन बन जाएगी, तो यह बनेगी, बिटा, क्यू इस इकल टू, क्यू नोट, प्लस, A, E की पावर, निकाली थी, माइनस B आया था, पहली ट्रम B वाली थी, यह थी B स्क्वेर, माइनस ओमेगा स्क्वेर, T, मैंने कहा था, बड़ा आर्टिकल है, बड़ी एक्वेशन है, पलस, B, E रेस टू पावर, माइनस B, माइनस, B स्क्वेर, माइनस, ओमेगा स्क्वेर, दोनों मैनस टे, T, मेरे खाल में पहली यह आना चाहिए, यह बड़ी देख लेते हैं, पिछले पे इस बिजाके, यह था, Q माइनस Q नोड, सही है, और एक पार, प्लस वाली वाली उती मेरे पास, पर यह पार मेरे पास क्या थी बड़ा, माइनस वाली वाली उती, ठीक है, और यह नंबर बनगे, मेरे पास, 12 नंबर, this becomes, equation नंबर क्या आघा बड़ा, मेरे पास, 12 नंबर equation आगी, ठीक है, यह क्या आघा है मेरे बड़ाश, अभी तक, एक जर्नल सोलीशन डूंडने की कोसिस कर रहे हैं हम कौन सी वाली एक्वेशन का जर्नल सोलीशन डूंड रहे हैं मिटा हम यह जो हमरे पास एक यह भी नहीं राधर यह जो एक्वेशन पनी थी यहां पर आपके पास यह जो नंबर 3 थी विटा में तो यह थी चार्ज में इस equation का इसमें charge कैसे वह आधिमेटले हम कर क्या रहें यह पता होना जी है हम यह कर रहें विटा यह जो चार्ज है यह oscillatory motion oscillations वाला charging discharge होगी exponential होगा या उनका combination होगा क्योंकि इसमें Rb, Lb और Cb तो इसके लिए हमने शुरू में थोड़ा solve क्या Q-Q0x करके ठीक है ना और फिर हम आगे चले हमने simple ये एक x में बन गई थी तो ये second order differential equation आगे बिटा और इस second order differential equation का ट्रायल solution बोलते हैं इसको कुमसा solution बोलते हैं ट्रायल ट्रायल solution लिखा मैंने यह आगया double differentiation करके यह values पुट की मैंने तो इस बिकम्स एक quadratic equation in alpha हमने इस alpha के दो values आ गई दो values आने का मतलब यहाँ alpha दो values हैं तो यानि इसके coefficient भी दो होंगे मेरे पास तो मैंने एक और नया इंटर्ड्यूस कर लिया पिटा constant ठीक है और फुल मिला के मेरे पास यह equation आ गई तो हमारे next video में हम लोग यहीं से start करेंगे